फाइनली बजट आ गया जिसका इंतजार था कि सरकार क्या कहने वाली, क्या करने वाली है। आपको याद होना चाहिए कुछ महीने पहले मैंने आपको एक वीडियो बना के दी थी इस चैनल के ऊपर में और साफ साफ कहा था, आज हम लाइव बैठे हुए थे सुबह मॉर्निंग में लाइव रहे, फर्स्ट सेशन हम लाइव के काफी दिनों के बाद आठ हजार लोग उस वीडियो को देख के गए, बहुत अच्छा लगा। दोस्तों जब सरकार बनी थी तो उस समय मैंने एक वीडियो बनाई थी एक महीने पहले, देखिए भविष्यवाणी पार्ट टू, मोदी सरकार क्या करेगी, स्टॉक्स टू बाय now, इसको वीडियो को जाके देखना, इसमें क्लियरली कहा था कि ये बजट कृषि प्रधान बजट रहने वाला है, कृषि को लेकर रहने वाला एग्रीकल्चर फोकस्ड बजट रहेगा, इसमें कोई डाउट नहीं है, क्योंकि इनको जो हार का सामना करना पड़ा वो किसानों की वजह से मुख्य तौर पे करना पड़ा। दूसरी चीज रही एम्प्लॉयमेंट की, एम्प्लॉयमेंट को लेके बहुत सवाल किए जाते तो सरकार ने यहाँ पे एक नई स्कीम लॉन्च की ईएलआई, जैसे पीएलआई है, प्रोडक्शन लिंक इंसेंटिव्स है, वैसे ही एम्प्लॉयमेंट लिंक इंसेंटिव बना दिए गए हैं जो बहुत ही काबिल तारीफ है, जिससे यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट को बल मिलेगा, एम्प्लॉयमेंट की तरफ थोड़ा सरकार का फोकस दिखाई दे रहा है। सरकार समझ रही है कि भैया नौकरियां बहुत ज्यादा जरूरी है। जैसे निर्मला सीतारमन जी का बजट में एक ऐसी बात कही गई, सुबह से बाजार रुका हुआ था, रुका हुआ था, रुका हुआ था। दो ऐसी मुख्य बातें रही जिसकी वजह से बाजार हाहाकार करता दिखाई दिया, धराशायी वो क्रैश कर गया, इंट्राडे में क्रैश कर गया और उतनी ही तेजी से बाजार में रिकवरी भी दिखाई दी। इस वीडियो को बनाने के पीछे पर्पस है कि अगर आप सोच रहे हैं कि हमें क्या करना है क्या नहीं करना, तो शायद आपकी थोड़ी सी मदद करने के लिए इस वीडियो को बना रहा हूं। किसी भी तरह की बाइंग सेलिंग एडवाइस नहीं है, तो यहाँ पे एक शॉर्ट प्रिसाइज एनालिसिस करने की कोशिश करेंगे कि एक्चुअली हमें क्या करना चाहिए, रिटेल को क्या करना चाहिए। निर्मला ताई तो अपना काम करके चली गई, अब हमें क्या करना है। पहले मुख्य बातों के ऊपर ध्यान रखते हैं कि एक्चुअल में कहानी क्या है। बड़ा ध्यान से देखना है, वीडियो इतना इंटरेस्टिंग होने वाला है, शायद आपका ब्रेन वॉश होगा। ब्रेन वॉश करने के लिए वीडियो बना रहा हूं ताकि आप समझ सकें कि बाजार तेज है तो क्यों है, मंदा है तो क्यों है। मैं बाजार को कैसा देख रहा हूं, मेरा व्यू पॉइंट रखने की कोशिश करूंगा। अगर आप उससे एग्री करते हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर कीजिएगा। आपको क्या लगता है कि निर्मला सीतारमन जी के इस बजट के बाद में अब बाजार कैसे रिएक्ट करेगा? क्या निफ्टी वाकई पंद्रह सोलह हजार चली जाएगी या हम अभी भी तीस और छत्तीस हजार की तरफ जाने की तैयारी कर रहे हैं, है ना? सबसे पहली चीज जो इस बजट में देखने को मिली जिससे की वजह से बाजार गिरा, वो एक था हमारा टैक्सेशन। हम सोचे थे टैक्स में रिफॉर्म्स आने वाले हैं, हमने किसी ने भी नहीं, मैंने भी नहीं सोचा था, किसी मीडिया हाउस ने भी नहीं सोचा था कि बाजार में ये सब होने वाला है। दो तरह के टैक्सेस होते हैं हमारे स्टॉक मार्केट के ऊपर में, एक होता है long term capital gain tax, एक होता है हमारा short term capital gain tax. अब ये पहले था दस परसेंट और ये था पहले पंद्रह परसेंट, इन दोनों को बढ़ा दिया गया है, इसको साढ़े बारह परसेंट कर दिया गया है और इसको कर दिया गया है बीस परसेंट। ये सबसे बड़ी खेल रही, सबसे बड़ी वजह रही आज के ट्रिगर होने का। अब मैं पूछता हूं आप में से कितने लोग आप में से इन्वेस्टर्स हैं? आप तो ऑप्शन प्लेयर हैं, ऑप्शन ट्रेडिंग करते हैं, आपको इससे क्या फर्क पड़ता है? हाँ, बात ये सुनने को आ रही है कि शायद इसकी वजह से जो एफआईज हैं वो हमारे देश से भागना शुरू हो जाएंगे।
ये यहां से निकल जाएंगे और हमारे देश में क्रैश आना पक्का है। तो इंडियन मार्केट्स ओवर वैल्यूड दिखाई दे रही है। रेलवे के स्टॉक्स इतना भाग गए थे, उतना भाग गए थे, रेलवे के तो कुछ मिला ही नहीं। रेलवे एक ऐसी दुल्हन की तरह ट्रीट कर रहा था जिसको लग रहा था कि मुंह दिखाई में बहुत सारे जेवरात मिलने वाले हैं, पर मुंह दिखाई में सिर्फ वही दस तोले की चेन मिली जो पहले से उसको कहीं ना कहीं पता थी, तो वही चेन मिली तो बुरा मान गई। तो भैया एक बात बताओ, क्या रेलवे सेक्टर में जो चार्म है, जो रेलवे को बनाने के कॉन्ट्रैक्ट्स पुराने मिले हुए हैं, इतने लाख करोड़ का बजट पहले जो दिया हुआ है, क्या पूरा हो गया? क्या वो कॉन्ट्रैक्ट्स पूरे आवंटन हो गया उनका? क्या बट गए पूरे कॉन्ट्रैक्ट्स? अभी बहुत कुछ बटना बाकी है, बहुत कुछ होना बाकी है। अभी कश्मीर से कन्याकुमारी हम ट्रेवल नहीं कर रहे हैं, हमें कनेक्टिविटी करनी है, नॉर्थ से ईस्ट, ईस्ट से वेस्ट, वेस्ट से साउथ, पूरा भारत वाला प्रोजेक्ट है, अभी बचा हुआ है, काम होना है। अभी तो ये बजट आया है, अगले साल फरवरी में फिर से बजट आने वाला है, वहां भी कुछ हो सकता है ना। तो कुछ चीजों को ध्यान यहां रखा गया है, कुछ चीजों का ध्यान वहां रखा जाएगा, हर साल एक बजट आएगा। तो यहां पे सोचना है कि ये क्या वाकई इतनी इंपॉर्टेंट चीज है। यहां से भ्रम हटाने के लिए एक ऐसा शेयर करूंगा डेटा आपसे जहां पे आपको समझ में आएगा कि एग्जैक्टली गेम क्या है, क्या वाकई एफ आई इस देश से निकल जाएंगे। आपको याद होना चाहिए, सबसे पहली बार जब long term capital gain tax जब जीरो हुआ करता था, उसके बाद जैसी दस परसेंट एल टी सी जी किया गया था, मार्केट क्रैश कर गई थी। आज उसको बढ़ाया गया है, मार्केट क्रैश नहीं की, निफ्टी वहीं की वहीं है। एस टी सी जी बढ़ाया गया है, मार्केट क्रैश नहीं की। हाँ, स्मॉल कैप मिड कैप ने ब्लीड किया, वो बहुत बुरी तरह से गिरे, पर जितनी बुरी तरह से गिरे उतनी बुरी तरह से, उतनी तेजी से वो बढ़े भी। मैंने अपने ग्रुप में मैसेज कर दिया था अपने दोस्तों की, भैया डरने की जरूरत नहीं, अपॉर्चुनिटी है, हर डिप अपॉर्चुनिटी की तरह ट्रीट होना चाहिए। आपको कौन सा शेयर पसंद है वो देखो, जितना वो गिरा है, एक सिंपल सा फंडा है। अगर आपका शेयर जो आपको लगाना है, जिसमें पैसे लगाने, फॉर एग्जांपल आपको इसमें सौ रुपए लगाने हैं, देखिए आपको एक, एक वो देता हूं, सपोज कीजिए आप हंड्रेड रुपीज इन्वेस्ट करना चाहते हैं, हंड्रेड छोड़िए, इससे मजा नहीं आएगा आपको, है ना। एक लाख रुपए आप निवेश करना चाहते हैं और मान लीजिए आपने इरकॉन में इन्वेस्टमेंट करनी है, एक लाख रुपए आपने इरकॉन के लिए लगा के रखे हैं कि इरकॉन में एक लाख रुपए लगाने हैं मुझे। अब इरकॉन आज बीस परसेंट गिरा, तो इसमें जितना स्टॉक गिरे बीस परसेंट आप निवेश कर दीजिए, आपको बीस हजार रुपए इरकॉन में इस बीस परसेंट के फॉल पे लगा देने चाहिए। बाकी बचे अस्सी हजार रुपए। मान लीजिए बीस परसेंट और करेक्ट करता है तो अस्सी हजार का बीस परसेंट कितना हो जाएगा, सोलह हजार रुपए। सोलह हजार रुपए वहां लगा दीजिए तो आपके छत्तीस हजार रुपए निवेश हो जाएंगे एक एवरेज के ऊपर में। फिर बीस परसेंट गिरता है, जो गिरने के चांसेस है नहीं, पर अगर गिरा तो कितने पैसे बचते हैं, छत्तीस में से अभी कितने बचे हैं, sixty four thousand. Sixty four thousand आपके पास बचे हुए हैं। सिक्सटी फोर थाउजेंड का बीस परसेंट कितना आएगा, ये पैसे लगा दीजिए बारह हजार आठ सौ रुपए। तो मोटा मोटा जब आप सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट करते हैं, ये एक लाख रुपए पूरे अच्छे से लगा सकते हैं। और उसके बाद जब स्टॉक रिवर्सल करना चालू करे, जब अगला दस परसेंट बढ़े तो बाकी परसेंट दस परसेंट वहां लगाइए। आप एक स्टाइल तो बनाइए ट्रेड करने के लिए, इन्वेस्ट करने के लिए। जब ऐसे इन्वेस्टमेंट करने लगते हैं तो आप कभी भी नुकसान में नहीं आएंगे। बट प्रॉब्लम पता है क्या है? प्रॉब्लम ये है कि आपको तो रातों रात करोड़पति बनना है, आपको तो आज ही ऐसे स्टॉक चाहिए जो बीस परसेंट ऊपर आज के आज हो जाए, कल का आप में पेशेंस नहीं है। कोई बात नहीं, अब बात करते हैं बजट के अंदर में एक और चीज है, एक नोट्स बना के रखे, इधर नोट्स निकाल लेता हूं, है ना, ये मैसेज आप तक पहुंच गया होगा, पर नोट्स और जाना जरूरी है। एक और चीज जिसने बाजार को गिराया, बाजार को गिराने वाले एक तो कैपिटल गेन टैक्स था, ठीक है। दूसरी चीज एसटीटी, ये आई एफएनडो वालों की वाट लगाने की तैयारी। एसटीटी के ऊपर में जो हमारा फ्यूचर एंड ऑप्शंस के ऊपर में एसटीटी लगता था, फ्यूचर्स में पहले लगता था zero point one, zero point zero one two five percent पहले हमारा टैक्स होता था, ये बढ़ा के कर दिया गया जीरो पॉइंट जीरो टू परसेंट, ये बढ़ा, जिसकी वजह से अब एफएनओ ट्रेडर्स को खर्चा ज्यादा देना पड़ेगा। STT on F and O propose to be increase from zero point zero two to, पहले 0.1 थी, इसको zero two, zero point zero two किया जा रहा है। और ये वजह रही आपके एफएनओ के ट्रेडर्स को नुकसान होने की भी, आपके खर्चे बढ़ जाएंगे। पर जिसको सट्टे की आदत है वो कहाँ है एसटीटी देख के सट्टे मारता है यार। क्या आपने आज से पहले एसटीटी को देख के सट्टे मारे हैं? नहीं मारे ना। आपने पोजीशन बनाने से पहले आपको ये भी पता है एसटीटी लगनी कितनी है, क्या कौन से टर्नओवर टैक्सेस आप पे करते हैं, कौन से चार्जेस आपके ऊपर लगते हैं दलाली के अलावा, है ना, आपको कुछ पता ही नहीं है। तो पहले तो जाके पता करो ये होता क्या है। तो इसकी वजह से हाँ ऑफकोर्स एफएनडो में ये सब चीजें क्यों बढ़ाई जा रही है, क्योंकि सरकार कह रही है, सेबी कह रही है एफएनडो से लोगों को हटाना है, लोगों को उनका मानना है कि नो दस में से जो एफएनडो ट्रेडर्स हैं वो लॉस में है, एवरेज लॉस कितना है पचास हजार रुपए का। तो रिटेल इसमें बर्बाद ना हो इसलिए एफएनडो से थोड़ा ध्यान भटकाया जा रहा है, पर मुझे लगता नहीं ज्यादा सक्सेसफुल होने वाला है। अब एक बात बताओ, जब हमारा long term capital gain tax बढ़ा दिया तो एक वेबसाइट दिखाता हूँ, सीडीएसएल का डेटा है, मेरा डेटा नहीं ध्यान रखना, इसको पहले भी कुछ वीडियोस में दिखाया मैंने, आज दोबारा से देख लो क्योंकि हो सकता है व्यूअरशिप नहीं हो, इसको इसके बारे में नहीं पता हो। ये 2024 का डेटा है। 2024 से पहले मैं काम करता हूं, पहले मैं लेके चलता हूं आपको 2021 में। 2021 में जनवरी में ये देखिए, जो ये ये वो डेटा है कि टॉप 10 कंट्रीज हैं जनवरी 2021 में जिन लोगों ने हमारे देश में पैसा लगा रखा था, कोविड के बाद की बात कर रहा हूं मैं। यहाँ पे कितना पैसा लगा था, सैंतीस लाख पंद्रह हजार रुपए सिर्फ इक्विटी में लगे हुए थे। डेट के अंदर में कितना लगा हुआ था, दो लाख पचासी हजार करोड़ रुपए। सैंतीस लाख पंद्रह हजार करोड़ रुपए इक्विटी में लगा हुआ था। और सबसे बड़ा इन्वेस्टर कौन है हमारे देश में, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। इसके पैसे कितने लगे हुए, तेरह लाख बावन हजार करोड़ रुपए। मॉरिशियस, लग्जमबर्ग तीन लाख, सिंगापुर ढाई लाख, यूनाइटेड किंगडम दो लाख, मतलब कुल मिला के सैंतीस लाख करोड़ रुपए लगे हमारे इक्विटी में जनवरी के महीने में। अब सैंतीस लाख करोड़ से दिसंबर तक आते आते ये बढ़ के हो गए अड़तालीस लाख, forty eight lakh fifty six thousand. ये देखिए forty eight lakh fifty six thousand. US अभी भी टॉप में है। इतना पैसा ये लोग लगा के बैठे हैं, अगर इनको क्रैश करना होगा ना तो ये आपका बाजार रुकेगा नहीं कहीं पे। उसके बाद में 2021 के बाद में हम चलते हैं 2022 में। 2022 के देखिए 21 का एंड था 48 लाख करोड़ रुपए से, 48 लाख करोड़ से, 48 लाख चौंतीस हजार करोड़, दस हजार करोड़ की सेलिंग हुई 2022 के अंदर में। तो यहाँ पे 2023, क्योंकि 2023 तो आपका एक्स्ट्राऑर्डिनरी ईयर है, आपने बहुत पैसे बनाए हैं। कैसे बनाए हैं? अड़तालीस लाख चौंतीस हजार करोड़ से दिसंबर 2023 खत्म होते होते टोटल इन्वेस्टमेंट कितनी हो गई, sixty one lakh thirty three thousand, sixty one lakh thirty two thousand, मतलब इकसठ लाख बत्तीस हजार करोड़ रुपए। पहले क्या था आपके पास में, forty eight lakh thirty four thousand, अब ये बढ़ के हो गया sixty one lakh thirty two thousand. ये पैसे बनाए आपने। और जिन लोगों ने इस हर बढ़ते भाव में निवेश किया है, आपको क्या लग रहा है कि जरा से एलटीसीजी के बढ़ने से भाग जाएंगे? एलटीसीजी दस परसेंट तो ऑलरेडी है, Short term capital gain already 15 percent है, वो पाँच परसेंट और बढ़ा दिया गया, तो क्या बुरा मान जाएंगे, भाग जाएंगे यहां से? भाई साहब एक चीज देखिए, एक चीज और आपको दिखाता हूं, ये तो डेटा रहा 2023 के एंड होने का, 2024 में आप आ चुके हो। 2024 की शुरुआत जनवरी में कितना था? Sixty one lakh ninety nine, sixty one lakh thirty two से sixty one lakh ninety nine thousand. उसके बाद खत्म होते होते मई का डेटा है, जून जुलाई का डेटा अभी तक आया नहीं है, सिक्सटी सिक्स लाख फोर्टी थाउजेंड, मतलब साढ़े छह लाख करोड़ रुपए, छह लाख करोड़ रुपए के आसपास में बढ़ चुका है डेटा, पांच लाख करोड़ रुपए। तो पांच लाख करोड़ की इन्वेस्टमेंट ऑलरेडी बढ़ चुकी है। आप किस दुनिया में हो यार, किस दुनिया में हो? अगर सरकार कहती है भैया हम यहाँ पे हेलीकॉप्टर्स बनाएंगे, हम यहाँ पे हेलीकॉप्टर्स की सर्विसिंग करेंगे, अगर हम कहते हैं वॉरशिप्स बनाएंगे, हम सबसे बड़े डेक बनाने वाले, सबसे बड़ा कचरा जितना सी कचरा है, सी सी रूट का कचरा है, जो शिप्स हैं जो कटने के लिए आएंगे वो हिंदुस्तान में आएंगे। अब सोच के देखिए हम किस इंडस्ट्री की तरफ बढ़ रहे हैं। अगर हम बात कर रहे हैं 2030 या 31 तक सेकंड लार्जेस्ट इकोनॉमी बनने की इन टर्म्स ऑफ जीडीपी, अगर ऐसा हो सकता है इकतीस में हो, चालीस में हो, तो ये सब चीजें कहां से होंगी? कैपिटल एक्सपेंडिचर करना बहुत ज्यादा जरूरी। कैपेक्स के ऊपर कोई लगाम नहीं लगाई गई है। ये मोदी गवर्नमेंट जो है बहुत ही ज्यादा एग्रेसिव है। आप सोच के रखिए कि गुजराती चला रहे हैं सरकार को, बिजनेस इनसे ज्यादा कोई जानता नहीं है। समझ लीजिए सरकारी कंपनी जो लॉस में थी आज प्रॉफिट में खड़ी हो गई है। तो मेरे हिसाब से मेरा अपना व्यू पॉइंट है कि जो भी डिप आते हैं, दस परसेंट क्या है, पंद्रह परसेंट क्या है, पच्चीस परसेंट क्या है, आपके पास वो मौके के अलावा कुछ होना नहीं चाहिए, है ना। एक नजर मार लेते हैं आपके सभी उन स्टॉक्स के बारे में जो बुरा मान गए। सबसे पहले रेलवेज, मेरे पास तो वॉच लिस्ट है, आपके पास पता नहीं वॉच लिस्ट है कि नहीं। आप सोचते हैं टिप देके जा, टिप देके जा, टिप क्यों देके जा भाई? रेलवे की पूरी वॉच लिस्ट है। मैक्सिमम इरकॉन गिरा आठ परसेंट, दिन में कितना गिरा था? बीस परसेंट, आठ परसेंट, बारह परसेंट की रिकवरी के बाद बंद हुआ है। आरवीएनएल देखो पांच सौ नब्बे बंद हुआ है। आरवीएनएल कहां तक चला गया था आप सोच के देखिए। आरवीएनएल का जो हाई था हमारा, हाई था हमारा छह सौ पैंतीस का और लो लगा पांच सौ साठ का, पांच सौ नब्बे बंद हुआ है। हालांकि प्रॉफिट बुकिंग दिखाई दे रही है पर रिकवरी भी तो दिख रही है आपको। रेलटेल कितना गिरा? रेलटेल की बात करते हैं बत्तीस रुपए रेलटेल गिरा है। आरटेल रेलटेल हमारा यहां से गिरना स्टार्ट हुआ। सोचिए देखिए आज का जो डेका हमारी था पांच सौ चालीस के आसपास, पांच सौ पैंतालीस के आसपास का आई था और ये मान लीजिए चार सौ पचास के आसपास गिरा, चार सौ नब्बे तक खींच के बंद हुआ। ये नीचे की जो विक है ना, ये समझ लीजिए ये बायर्स होते हैं किसी कैंडल्स में, जो नीचे की भी होते हैं बायर्स होते हैं। अब हाँ, कहानी ये हो सकती है कि आप कह सकते हैं सर डाउन ट्रेंड है, बिल्कुल डाउन ट्रेंड है, प्रॉफिट बुकिंग चल रही है, इसमें कोई डाउट नहीं है। खरीदना कहाँ है वो आपको तय करना है ना। आप इस ब्रेकआउट के बाद प्ले करोगे या आप इसको और छोटे चार्ट पे कहीं आपको लगता है आरएसआई का सपोर्ट मिल गया, क्या आपका कोई इंडिकेटर आपको कह रहा है वॉल्यूम आपके आने शुरू हो जाए। यहाँ पे देखो कुछ कंसोलिडेशन दिखाई दी, एक बढ़िया सी सेलिंग कैंडल, ये देखो बढ़िया सी सेलिंग कैंडल के बाद में बढ़िया सी बाइंग कैंडल भी आपको दिखाई दी, उसके बाद प्राइस एक कंसोलिडेशन में चला गया। तो मोटा मोटा जो अब जो रेजिस्टेंस बन गया वो पाँच सौ बीस के आसपास का रेजिस्टेंस इसका बन गया। आप हर स्टॉक का रेजिस्टेंस निकालो, चार सौ नब्बे चला, जब तक पाँच सौ बीस के ऊपर ना निकले आप बाय मत करो। रूल तो बनाओ। अब ये थोड़ी ना कि अब यहीं घुस जाओगे, जंप कर लें बैठ जाओगे। बंदर छाप ट्रेडिंग नहीं करनी हमको, हमें समझदार ट्रेडिंग करनी है। जो भी स्टॉक हो कुछ भी, ये वीडियो स्टॉक बताने के लिए नहीं है आपको। सपोज करो रेलवे छोड़ो यार, आपको लगता है कि मुझे एग्रो स्टॉक्स में काम करना है, फर्टिलाइजर्स में जो सबसे ज्यादा गिरा बड़ा स्टॉक वो देखो कौन सा है। देखो फर्टिलाइजर्स में बड़े भी हैं स्टॉक, पीआई इंडस्ट्री बड़ा है, एमएनएम बड़ा है, दीपक फर्टिलाइजर बड़ा है, फोर्स मोटर्स बड़ा है, वाबैक बड़ा है, केसीएल बड़ा है। और देखो और सामने वो देखो एवरग्रीन, ये मेरी वॉच लिस्ट है। अरे भाई देखो इसमें सुजलोन भाई एनसीसी सात परसेंट एनसीसी तेज हुआ है, इसको क्या हो गया? क्या ये हमारा 2023 का हीरो नहीं था? सुजलोन अपर सर्किट है पांच परसेंट का, दुनिया एक तरफ सुजलोन एक तरफ। जेएसडब्ल्यू इंफ्रा बढ़ा है तीन परसेंट, अशोका बिल्डकॉन बढ़ा है one point six percent, HCC बढ़ा है। ये सब स्टॉक गिरे थे, कौन नहीं गिरा था? अशोका नहीं गिरा था, देखो डेढ़ परसेंट गिरा है। अशोका की अगर देखते हैं आप आज की डेली कैंडल देखो, अरे लुक एट अशोका भाई, ये कहां आया था? 242 का हाई लगाने के बाद में इसने 208 का लो लगाया, 208 का लो लगाने के बाद में 240 बंद हुआ है। सोच सकते हैं आप, मतलब इतनी अमेजिंग बाइंग कौन कर रहा है भाई? इंफ्रा के स्टॉक्स हैं ये सारे इंफ्रा देखिए, सुवेन फार्मा की वो कंपनी जिसमें भी सेल स्टार्ट नहीं हुई है, सौ रुपए पे वीडियो बना के दी थी मैंने, अभी भी अपर अपर ग्रीन टेरिटरी में ट्रेड कर रहा है। एसडीबीएल, जीपीपीएल, ये जीपीपीएल गुजरात पिपावाव पोर्ट, ये पोर्ट की वो कंपनी है जो भी जब तक ठंडी बैठी बैठी है, जब चलेगी ना आपके हाथ में नहीं आएगी। तो आपको अभी क्या करना है, आपको डरना मना है, डरना नहीं है, मेरे साथ आओगे तो डरना नहीं, सीखना है। सीखना है तो फ्री क्लासेस चल रही हैं मेरी अपनी खुद की ऐप के ऊपर में, Real Scalper Vipul ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। डेली क्लास होती है, डेली क्लास होती है, बीस क्लासेस बिल्कुल फ्री हैं। आपको मैंने कहा पांच क्लासेस हो गई, छठी क्लास कल होने वाली है। दो सेशन में होगी, मॉर्निंग सेशन में और आफ्टरनून सेशन में। दोनों का लिंक, दोनों की नोटिफिकेशन उसी ऐप में फ्री सेशन का जो टैब आपको मिलेगा उसमें मिलेगी। तो सबसे पहले जाके Real Scalper Vipul जिस नाम से चैनल है आपको याद रहेगा, इसी नाम से मेरी एप्लीकेशन है, आपको गूगल प्ले स्टोर पर मिल जाएगी। ठीक है, आईओएस वाले यूज करना चाहते हैं तो प्लीज टेलीग्राम का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, उसको ज्वाइन करें, वहां पे आईओएस का पूरा पूरा लिंक आपको मिल जाएगा। बाकी आप स्क्रीन पे नीचे आप देख सकते हैं हमारी टीम का नंबर चल रहा है, आप उस टीम को मैसेज कर सकते हैं अगर आपको आईओएस में उसको क्लास को अटेंड करना है, कैसे करना है, आप नंबर आप नोट भी कर सकते हैं, seven double six nine six seven nine double one three, ये हमारी टीम का नंबर है। ये नीचे डिस्क्रिप्शन में चल भी रहा है, डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, चैनल के अबाउट सेक्शन में मिल जाएगा और पट्टी में भी आपको दिख रहा होगा। इस नंबर पे आप कॉन्टैक्ट कीजिए, आपको सब चीजें इन्फॉर्म मिल जाएंगी। बहुत ही जल्दी हमारी क्लासेस भी अनाउंस होने वाली, मैं आपको बता देता हूँ। अगस्त या सितंबर के महीने में हमारी फिर से दो दिन की master class, wealth creation study plus option chain master class start होने वाली है। जो इंटरेस्टेड होंगे वो भी मैसेज कर सकते हैं कहाँ से हैं। जैसे जैसे आप बताएंगे कहाँ से आप क्लास अटेंड करना चाहते हैं, फिर उसी हिसाब से आपके शहर में आके हम क्लास जरूर करने आएंगे। ठीक है ना, करनी कि नहीं करनी बात की बात है, पर अभी पहले बीस दिन की क्लास तो फ्री ले लो यार, आपको समझ में आ जाएगा कि आपका ट्रेनर आपके लायक है भी कि नहीं है, या इससे बेटर ट्रेनर अगर आपके पास में है तो आप वहां जाके सीख सकते हैं। बट बाजार को सीखो, टिप्स के चक्कर में पढ़ना बेकार है भैया। अब कहानी सीधी सी आती है कि सबसे पहले तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लो ताकि ऐसा कंटेंट आपसे मिस ना हो। फिर उसके बाद में आपको क्या करना है, कमेंट करना है कि ये वीडियो कैसा लगा, आप सरकार के इस कदम से क्या सहमत है, मार्केट और कितना क्रैश कर सकती है, करेक्ट कर सकती है, प्लीज कमेंट में जरूर कीजिए ताकि मुझे भी समझ में आए कि आप क्या सोच रहे हैं। और दूसरा, इस डेटा को जाके देखिए, सीडीएसएल का डेटा आपके पास में है, आप बहुत इंटरेस्टिंग है, जाके देखो कब से बाजार, कब से यहाँ पे हमारे पास 2012 से डेटा है। 2012 में जनवरी में कितनी इन्वेस्टमेंट थी, खाली तीन लाख इकतीस हजार करोड़ की। 2012 में इतनी सी इन्वेस्टमेंट थी तीन लाख इकतीस हजार करोड़ की, और उसके बाद दिसंबर 2012 में तीन लाख का चार लाख सैंतालीस हजार करोड़ हुआ, और आज हम बैठे हैं 66 लाख करोड़ पे।
रिस्क तो है, कोई डाउट नहीं है, पर इतना इन्वेस्टमेंट आ रहा है, इतना पैसा इक्विटी में क्यों आ रहा है? क्योंकि इक्विटी जो है सबसे बेटर एसेट क्लास है। आप एफडी में जाएं, डेट में जाएं, बॉन्ड में जाएं, यहां जाएं, वहां जाएं, गोल्ड में जाएं, सिल्वर में जाएं, प्रॉपर्टी में जाएं, किसी में भी जाएं, इससे बेटर अपॉर्चुनिटी नहीं हो सकती कि अगर आप, आपने एक अच्छे से बिजनेस को स्टडी कर लिया और उस बिजनेस की इक्विटी में निवेश कर दिया एज ए शेयर होल्डर, तो आप वेल्थ क्रिएशन की जर्नी में एंटर हो चुके हैं। आपको सिर्फ भरोसा रखना है और स्टडी को पॉलिश करते रहना है। मिलता हूं किसी नई इंटरेस्टिंग वीडियो में। ये वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर कीजिएगा, और कल आपके साथ लेके आएंगे बजट स्पेसिफिक स्टॉक्स की एक पूरी लिस्ट, पूरी एक वॉच लिस्ट जिसके ऊपर हम इस साल काम करने वाले हैं कम से कम अगले बजट तक। अपना ख्याल रखिए, मैं मिलता हूं कल की वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।